के मैं लवली से विल्कम बैक टो मैं चैनल फ्रेंड्स मैं आज आपके लिए एक एसे फेस वोश का रिव्यू लेकर आगे हूं जो काफी ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है वो जो फेस वोश है फ्रेंड्स वो है यह मामा आर्थ का विटामिल सी फेस वोश जो काफी ज़्यादा प्रेंड में लोग इसे काफी ज्यादा पसंद कर रहें तोस्तर आज हम एक लाइटनिंग करता है और साथ हमारी स्किन को यह काफी अच्छे से डीप पेनिटेट करता है यह क्लेम करता है कि यह तर्मरिक एंड विटामिल सी से बना हुआ है इसके अंदर स्किन इल्योमिनेटिंग प्रपर्टीज है साथी प्रेंट्स यह जो है पैरेबेंट फ्री है सल्फेट फ्री है अगर इसके क्वांटिटी की बात करें तो यह 100 ml का है अगर आप मौनिंग में और आप इसे नाइट टाइम में अगर दिन में आप दो पर यूज़ करते हो तो यह यह से दो मैना इसे आराम से यूज़ कर सकते हो इसमें जो इंग्रीडियंट्स है नैच्रोल में अच्छे तरीके से टॉणिं जेते हैं जासे कि लेमन ओ उइल हो गया इसमें टर्मरिक है इसमें एक्वा है और इसमें अग्लिसरीन है इसे काफी सारे अमेनोर्स इसमें एड की हुए जिससे कि आपकी जो खेल अखीशों ग्लॉब करती है यह ब्राइटनिंग एफेक्ट देता है कि विटामिन C जो होता है वह काफी ज़्यादा मात्रा में उसमें एंटियुक्सिडेंट्स होते हैं और हमारे स्कीन को लाइटन और ब्राइटन बनाने की प्रोपर्टिस होती है तो यह हमारे स्कीन को बहुत ही अच्छे से लाइटन भी हो सकता है हम लोग जादा से जदा करते हैं कि पॉलिशन ना हो तो फ्रेंट्स यह जो इसकी पैकेजिंग है वह प्लास्टिक पॉजिटिव है जिससे की रिसाइकल हो जाएगा अगर इसकी प्राइज देंच की हम बात करें तो यह तो अगर आप मामा आर्थ या परपल स सब्सक्राइब दिन लेका परप्राइब से अपने में ना व्यत्सक्राइब करते हूं लेकर डान ना फै שמנ करन से पहले कि रिचे आपकर लेकर करने के बाद में बातकर अपनी तरह के बढ़ाइबural कर अनिससे ऐसे प्रड़ेद में मिय बैकर पीजिगि द्यूंग पशनि में लगाना है उसके बाद में आपको टू से थी विनिट अच्छी तरीके से अपने फेस को सर्कुलर मोशन में अप्लाइ करना है और अपने वेस को वश कर लेना है कि आपकी स्कीन को बिल्कुल भी ओवर DRY नहीं करेगा आपकी स्कीन को यह मोश्यलाइज भी रखेगा आपक स्कीन में काफी सारी जो ओयल और डर्ट होता है उसी बहुत ही अच्छे से रिमूव कर देगा तो एक बार आप इसे जरूर सी उस करें एंट फ्रेट्स अगर इसकी क्वांटिटी की बात करें तो आपको जरा सी क्वांटिटी लेनी है और उससे आप अपने फेस पर फेसकी जो कंसिश्टेंसिय वह कुछ हनी टाइप की है इस तरीके से हनी की जो कंसिश्टेंसिय होती है वेसी कंसिस्टेंसिय इसकी रणी चेंसिटेंसियन फोद्स्थाईल उसका कुलर है इसका जो अप्र टार resembles सब्सदेंस अगर मैं आपको सज्जिस्ट करूं तो अच्छा फेस्वोश होने वाला है तो फ्रेंट्स आप इसे एक बार जरूर से ट्राइब करें तो फ्रेंट्स आपको मेरा आज का यह वीडियो पसंद आया होका अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजेगा कमेंट कर दीजेगा और साथी मेरे चैनल को कर लिजेगा सबस्क्राइब तो फिर मिलेंगे तब तक के लिए बाइए टेक केर